Hello everyone, welcome to Library Academy. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे national library system and network, जिसके अंतर्गत INFLIBNET, DELNET, DESIDOC, NISCPR, जो कि NISCAIR आप बोल सकते हैं इसको, जो NISCPR का पहले नाम था NISCAIR, NISCAIR, ओके, और नेस्कॉम, INSDOC नाम सुने होंगे आप अगर आप लाइब्रेरी एंड Information Science से जुड़े हुए हैं तो, तो इन सभी टॉपिकों पे हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और ये वीडियो आपके ugc net, KVS, DSSSB, Bihar librarian या अन्य कोई लाइब्रेरियन का एग्जाम देने जा रहे हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। पहला क्वेश्चन है Indian science abstract is publish by, यानी इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट का प्रकाशन किया जाता है किसके द्वारा? तो देखिए जो इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट है इसका पब्लिकेशन NISCAIR के द्वारा किया जाता है, जो पहले इसका नाम INSDOC था। शुरू में इसका नाम देखिए NISCAIR जो था ये कोई नाम चेंज नहीं हुआ है, बल्कि दो ऐसे जैसे INSDOC और नैसकॉम दो संस्था के मर्जिंग के बाद ये NISCAIR नाम पड़ा है। एक INSDOC के साथ एक संस्था और था नैसकॉम, ओके। इन दोनों का मर्जिंग के बाद जो नई संस्था बनी थी तीस दिसंबर 2002 को, जो कि नाम पड़ा NISCAIR. ये संस्था इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट पब्लिश करता है। और अब जो है फोर्टीन फेब 2021 के बाद अब NISCAIR भी NISCAIR नहीं रहा, NISCAIR, NISCAIR and plus NISTADS, ये दोनों संस्था का मर्ज होके अब यहाँ पे नाम आ गया है नीस N I S C P R, NISCPR अब नाम हो गया है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि हो सकता है अब जो भी क्वेश्चंस आए NISCAIR वहाँ ऑप्शन में ही ना रहे, आपको NISCPR रहे, तो NISCPR आपको ध्यान में रहना चाहिए कि इसकी स्थापना 14 फरवरी 2021 में हुआ है। एक तरह का ये लेटेस्ट डेवलपमेंट है। और NISCPR का आपको फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए। और ये जो संस्था है जैसे NISCAIR, INSDOC या NISCPR, ये सभी सी एस I R के अंतर्गत काम करते हैं, भारत सरकार के अधीन है सी एस I R. तो NISCPR का हम लोग फुल फॉर्म की बात करते कर रहे थे, तो NISCPR का फुल फॉर्म है national institute of science communication and policy research. मैं यहाँ लिख देता हूँ, आप ध्यान रखेंगे। तो मैंने लिख दिया national institute of science communication and policy research, ये भी सी एस I R का ही अंदर काम करता है और इसकी स्थापना 14 फेब 2021 में हुआ था। और इस संस्था का हेडक्वार्टर NISCAIR जहां था वहीं होगा न्यू दिल्ली में। तो इतना आप ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन से रिलेटेड। और भी एक NISCAIR यानी आप कहें तो NISCPR एक और चीज़ है पब्लिश करता है, मतलब कि Library Science है, जिसका नाम था annals of library and information science, जो क्वार्टरली पब्लिश होता है। अब ये ध्यान रखिएगा इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट जो है ये पब्लिश हो रहा है 1965 से और ये सेमी मंथली है, यानी सेमी मंथली कहने का मतलब हुआ एक मंथ में दो बार पब्लिश होती है और पंद्रह दिन पर ये इसका मतलब ये पब्लिश होती है। और जो एक और जो इनका पब्लिकेशन है NISCAIR का, जो Library Science से रिलेटेड है, उसका मैं नाम यहाँ लिख देता हूँ, annals annals of library and information science, यानी एल आई एस आप लिख सकते हैं, library and information science short form में। और ये क्वार्टरली है। क्वार्टरली कहने का मतलब हुआ कि साल में चार बार पब्लिश होती है, यानी हर थ्री मंथ में ये पब्लिश होती है। और इसका पब्लिकेशन 1954 में स्टार्ट हुआ था, लेकिन इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट का पब्लिकेशन 1965 में हो रही है। ये एक तरह का एब्स्ट्रैक्ट है, मतलब देश के अंदर जितने भी साइंस के फील्ड में रिसर्च होते हैं उनका एक सार संग्रह है। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब होता है संक्षिप्तीकरण, ठीक है। तो ये उसी से रिलेटेड है। और इसमें क्या होता है कि इसका ये डेटाबेस एक तरह से रिलीज करते हैं अपने मतलब इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट मैगजीन के थ्रू। और इसमें आ, कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको ध्यान रखना चाहिए कि जो ये एब्स्ट्रैक्ट है ये क्लासिफाइड, जितने भी एब्स्ट्रैक्ट होते हैं उसको भी क्लासिफाइड किया जाता है ताकि आप कोई भी चीज़ ढूँढने में ईजी हो। जो क्लासिफाइड ये करते हैं उसमें कौन से क्लासिफिकेशन मेथड का यूज करते हैं, वो करते हैं यूडीसी का। तो ध्यान रखेंगे यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन। तो यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन का यूज करते हैं ये। इसको ब्रॉड लेवल पे जब इसको एब्स्ट्रैक्टिंग करते हैं तो classified classified according to the universal decimal classification. ये थोड़ी सी मतलब चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखना चाहिए। इसमें ना बिब्लियोग्राफिक साइटेशन जब बनाते हैं तो इसमें ऑथर, टाइटल, लोकस, एब्स्ट्रैक्ट ये सब चीज़ें मेंशन करते हैं। तो ऑथर जो होता है मैक्सिमम ये टेन ऑथर का नाम इसमें दे सकते हैं, अगर उससे ज़्यादा है तो मेन ऑथर का नाम लिखते हैं, बाकी को ए एल डॉट लगा के ये उसको बाद में लिखते हैं। तो आप जो कैटलॉगिंग जब सीखेंगे तो वहाँ पे ये चीज़ें आती है, लेकिन बस आप ये ध्यान रखिएगा कि इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट को पब्लिकेशन NISCAIR करता है, जो पहले INSDOC और नीसकॉम के मर्जिंग के बाद NISCAIR बना था, और अब 2021 में 14 फरवरी 2021 के बाद NISCAIR अब NISCAIR नहीं रहा। NISCAIR और नेस्टैड्स को मर्जिंग करने के बाद जो नई संस्था बनी है वो बनी है NISCPR, जिसको हम लोग National Institute of Science Communication and Policy Research कहते हैं, इसका फुल फॉर्म। और एक और इनका पब्लिकेशन है annals of library and information science.
तो ये सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखना चाहिए। ये जो क्लासिफिकेशन मेथड का यूज करते हैं इस एब्स्ट्रैक्टिंग को पब्लिश करते समय, वो करते हैं यूडीसी यानी यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन। जैसे डीडीसी में मेन क्लासेस टेन होते हैं, उसी तरह यूडीसी में भी मेन क्लासेस टेन होते हैं। मेन क्लासेस को टेन पार्ट में डिवाइड किए डिवाइड डिवाइड किया गया है। जैसे वहाँ पे जो मेन क्लास होते हैं उसका नंबर होता है जैसे zero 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 one zero zero two zero zero ऐसे करके नाइन जीरो जीरो तक जाता है डीडीसी के अंदर, डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन के अंतर्गत। लेकिन जब हम लोग इसमें यूडीसी में जब हम लोग पढ़ते हैं तो इसमें होता है zero one two three four five six seven eight nine, इस तरह से इसमें आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें भी जीरो जनरलिया होता है जिसको हम लोग जनरलिटीज भी बोलते हैं, वन जो फिलोसफी को डिनोट करता है, टू जो मेन क्लासेस होता है वो रिलीजन को डिफाइन करता है, three social science, four language, five जो होता है मैथमेटिक्स एंड नेचुरल साइंस और इसको प्योर साइंस भी हम लोग बोलते हैं। सिक्स जो होता है अप्लाइड साइंस के लिए होता है, जैसे अप्लाइड साइंस में आता है जैसे इंजीनियरिंग वगैरह, और seventh fine arts, eight literature और नाइन हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी को डिवाइन डिफाइन करता है। इसके बाद सब डिविजन्स होते हैं, फिर टेन भाग में वो भी तोड़ता है। और आप जब डिटेल में यूडीसी पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इसमें common auxiliary language equal to से यूज किया जाता है, तो वो सब हम लोग यूडीसी में देखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं। I hope आपको ये सभी कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। ये एसर्शन और रीजन का क्वेश्चन है और इसमें आपको ये ugc net का क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन है ये बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, जैसे कि आप राजस्थान पीसीएस में पूछा गया है, KVS NVS में पूछा गया है। तो सेकंड नंबर क्वेश्चन है assertion, INFLIBNET centre provide document to all type of library in India, यानी INFLIBNET सेंटर के बारे में आपसे पूछा गया है। पहले आप ये जान लीजिए कि INFLIBNET का फुल फॉर्म क्या होता है। INFLIBNET मतलब कि I N F मतलब होता है information and library network. Three three digit में इसको डिवाइड कर दीजिए तो I N F का मतलब इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क। एक तरह का information and library network centre है जो भारत के इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर यानी कि भारत के जो यूनिवर्सिटी हैं उनको आपस में इंटर कनेक्टिविटी नेटवर्क प्रोवाइड करता है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो गांधीनगर गुजरात में है और इसका स्थापना 1991 में हुआ था, यानी उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। और एक तरह से भारत में रिपोजिटरी के लिए काम करता है, जहाँ पे डॉक्यूमेंट को संरक्षित रखा जाता है, और नेटवर्किंग यूनिवर्सिटी के तौर पे भी काम करता है। और इसका बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम है, फंक्शनलिटी है जो देश के यूनिवर्सिटी और एजुकेशन में काफ़ी सहयोग कर रहा है। जैसे शोध गंगा एक रिपोजिटरी है, भारत में जितने भी थीसिस पब्लिश होते हैं, ई थीसिस, उनका एक तरह से डेटाबेस है वहाँ पे, यानी रिपोजिटरी सेंटर है। उसी तरह विद्वान है, शोध गंगोत्री है, इस तरह से बहुत सारे इनका फंक्शन है। तो एक्टिविटी के अंतर्गत आप उस सब चीज़ों को देख सकते हैं। तो ये हम लोग इनके इंडिविजुअल जब INFLIBNET हमने पढ़ा था थ्योरेटिकल में, तो वहाँ पे पूरा डिटेल में पढ़ा था। इस पर वन आवर का लेक्चर है, अभी उसको सभी चीज़ को बताना पॉसिबल नहीं है। तो ये ना भारत के जो यूनिवर्सिटी हैं उन्हीं लाइब्रेरी को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, ना कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी। प्राइवेट यूनिवर्सिटी का मतलब स्कूल यूनिवर्सिटी, स्कूल जो प्राइवेट है या गवर्नमेंट का है या आप पब्लिक लाइब्रेरी है, उसको ये सपोर्ट नहीं देता है। लेकिन क्वेश्चंस में क्या पूछा गया, ऑल टाइप ऑफ लाइब्रेरी, तो ये इनकरेक्ट है। Assertion is incorrect because INFLIBNET provide the only inter university centre, यानी provide to networking between university centre, और यूनिवर्सिटी लेवल पे काम करता है ये, तो यूनिवर्सिटी के लिए है, तो इसीलिए ऑप्शन असर्शन ये गलत है। दूसरा है मॉडर्न रीजन क्या कह रहा है, modern technology made it possible for electronic transmission of required document, मतलब आधुनिक प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी ने वंचित प्रलेखों का इलेक्ट्रॉनिक रूपांतर संभव कर दिया है। ये बिल्कुल सत्य है कि वैसे डॉक्यूमेंट जो वंचित थे उनको भी इलेक्ट्रॉन मतलब कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी ने पॉसिबल कर दिया है कि हम लोग इलेक्ट्रॉनिक के माध्यम से ट्रांसमिशन कर पाए एक जगह से दूसरे जगह, एक किसी रिसोर्सेज को एक जगह से दूसरे जगह हम लोग ट्रांसफर कर पाए। तो रीजन इसका करेक्ट है, इसीलिए इसमें A is incorrect and R is R R is a correct, जो ऑप्शन होगा वही सही होगा। तो बी में देखिए ऐसा ऑप्शन है, A is a wrong and R is a correct, तो option number B is a correct answer. Next question number discuss करते हैं, question number three, which national agency in India is assign the I S S number. तो देखिए ये NISCAIR, NISCAIR इसके लिए रेस्पॉन्सिबल है। अब NISCAIR के जगह नीस सी पी आर कर दीजिए, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है तो वहाँ पे NISCAIR ही लिखा गया है। लेकिन मैं आपको हमेशा अवेयर करते चलूँगा कि आपको कोई दिक्कत नहीं है, इस चीज़ का अवेयरनेस रहे आपके पास कि NISCAIR मतलब अब NISCPR। तो देखिए दो तरह का नंबर होते हैं, एक तो I S B N number आपने सुना होगा, दूसरा I S S N number सुना होगा। तो ये दोनों में डिफरेंस क्या है? देखिए I S B N number जो होता है ये थर्टीन डिजिट का होता है, और इस ये इस नंबर को हम लोग बुक को प्रोवाइड करते हैं जिसका फुल फॉर्म होता है international standard book number. International standard book number thirteen digit का होता है अभी के समय में। अब भारत में जो पब्लिश करता है, मतलब कि इंटरनेशनल नंबर प्रोवाइड करता है, उसका मतलब संस्था जो है वो है Raja Ram Mohan Roy national agency new Delhi. तो आप ध्यान रखिएगा, राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी जो ट्रिपल आर एल एफ होता है, Raja Ram Mohan Roy library association, sorry triple R L F होता है, सॉरी सॉरी। तो राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन ये कलकत्ता में इसका हेडक्वार्टर है और ये देश के पब्लिक लाइब्रेरी को सपोर्ट करता है, पब्लिक लाइब्रेरी के डेवलपमेंट के लिए और लाइब्रेरी लेजिस्लेशन किसी स्टेट में कैसे पास हो इसके लिए वर्क करता है। लेकिन इसी का संस्था एक और है ट्रिपल आर एन ए, यानी कि Raja Ram Mohan Roy national agency new Delhi west है। ये I S B N number provide करता है बुक को और ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। I S B N number के लिए आपको कोई पेमेंट नहीं देना होता है। तो ये सभी मोनोग्राफ के लिए होता है, यानी कि जो प्रिंटेड बुक है उनको ये नंबर मिला मिलता है I S B N number number. लेकिन कुछ पहले ये देखिए 2009 से पहले ये 10 डिजिट का होता था, अब ये 13 डिजिट का होता है, इस बात का ध्यान रखेंगे। देखिए, और I S S N number होता है, ये इलेक्ट्रॉनिक्स जो डॉक्यूमेंट होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स रिसोर्सेस होते हैं, उनको प्रोवाइड किया जाता है I S S N number, और इसको I S S N number provide करता है नीस केयर। नीस केयर अब हो गया नीस सी पी आर, जो नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया के कैंपस यानी न्यू दिल्ली में है। तो ये भी बात ध्यान रखेंगे। और इसका फुल फॉर्म होता है international international standard serials number, और ये एट डिजिट का होता है। तो मतलब जो भी नंबर, जैसे किसी बुक को आप उठाइए कोई स्टैंडर्ड बुक का, उसके पीछे जाइए, पीछे कवर पे देखिएगा वहाँ I S B N number एक बार कोड ऐसे लिखा ऐसा रहेगा, ठीक है। तो वो I S B N number यहाँ लिखा रहता है। तो I S B N के बारे में दो चीज़ें आपने जान ली। पहले तो ये थर्टीन डिजिट का होता है, I S S N number eight digit का होता है। इसको I S B N number कौन प्रोवाइड करता है, वो करता है Raja Ram Mohan Roy national agency new Delhi. लेकिन I S S N number जो होता है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सीरियल्स नंबर, जो इलेक्ट्रॉनिक्स डॉक्यूमेंट को कहा जा दिया जाता है, यानी कि जो पब्लिकेशन और मैगजीन्स है जो इलेक्ट्रॉनिक्स वर्जन में पब्लिश होते हैं उनको मिलता है, और ये देता है नीस केयर, और एट डिजिट का हो। ई पाठशाला जो है ये एक तरह से ऐप बेस्ड या डिजिटल या मतलब पेन ड्राइव इस टाइप से एजुकेशन के लिए आपको रिसोर्सेज प्रोवाइड करती है। और इसका इनिशिएटिव जो है, मतलब कि इसका जो डेवलपमेंट है वो एन सी आर टी को जाता है, N C E R T को, और इसके अलावा सी आई ई टी को जाता है। लेकिन इसका वेबसाइट वगैरह का development N I C नेट ने किया था, नेशनल इंफॉर्मेटिव सेंटर नेटवर्क ने किया था, और बाकी ये संस्था कोई मैच कर नहीं रहा था ऑप्शन से, इसीलिए N I N I C net इसका करेक्ट आंसर हो गया, क्योंकि ये उसके अंतर्गत बना। एन आई सी भी एक सरकारी संस्था है जिसको हम लोग नेशनल इंफॉर्मेटिव सेंटर नेटवर्क बोलते हैं, लेकिन इस का जो पोर्टल का डेवलपमेंट है वो एन सी आर टी और सी आई ई टी के द्वारा किया गया है, और वहीं इसको 2015 से मतलब कि वहीं उन्हीं का एक प्रोजेक्ट है ये। ये एन आई सी नेट का मतलब नहीं है प्रॉपर वे में, लेकिन इनका इसमें भागीदारी है सॉफ्टवेयर ऐप वगैरह डेवलपमेंट करने के लिए। तो ऑप्शन में अगर नहीं है आपका N C R T C I E T तो ये सही आंसर होगा, लेकिन अगर रहता है एन सी आर टी तो N C R T the मतलब first option to choose you. और नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं question number five, after 1991 DELNET is known as, यानी देखिए पहले DELNET का नाम था दिल्ली दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क, जो बाद में डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क के नाम से जाना गया। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। DELNET दिल्ली बेस्ड एक लाइब्रेरी नेटवर्क डेवलप मतलब लाइब्रेरी नेटवर्क है जिसके पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेस है, और ये देश में जैसे अमेरिका, यूएई और सिंगापुर बहुत सारे कंट्री के जो यूनिवर्सिटी हैं इनकी इनके ये मेंबरशिप ले रखे हैं डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क का, और ये डिजिटल रिसोर्सेस प्रोवाइड करते हैं, डिजिटल रिसोर्सेस प्रोवाइड करते हैं यूनिवर्सिटी के लिए, कॉलेजेस के लिए, और इनका मतलब कि फी बेस्ड प्रोग्राम है, मतलब पैसे पेमेंट करने होते हैं यूनिवर्सिटी को, और भारत के भी बहुत सारे लाइब्रेरी इसके मेंबरशिप ले रखे हैं। तो ऑप्शन फाइव का option number B is the correct answer. Next question हम डिस्कस करते हैं question number six, National Institute of Science Communication and Policy Research N I N I S C P R comes into existence by merging of two of the following institution. यानी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि राष्ट्रीय विज्ञान संचार और नीति अनुसंधान संस्था यानी NISCPR जो दो संस्थानों के विलय के बाद बनाया गया है वो कौन-कौन से संस्थान है। देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, मैं उस सभी ऑप्शन को नहीं पढ़ रहा हूँ क्योंकि टाइम बहुत कम है हम लोग के पास। तो ऑप्शन नंबर सी सीधे देखिए, याद कर लीजिए कि National Institute of Science Communication Informative Information Resource यानी NISCAIR and the National Institute of Science and Technology and Development यानी निस्टैट्स, ये दोनों संस्था के मर्जिंग के बाद NISCPR बना और 14 फेब 2021 को, ये मैं आपको फर्स्ट क्वेश्चंस में भी डिस्कस किया था और यहाँ पे भी मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन रिपीट हो गई है आई थिंक, जो फर्स्ट सेकंड नंबर क्वेश्चन था वहीं फिर सेवन्थ में रिपीट हो गई है। Library network provide document delivery service to all type of library, ये गलत बात है, और क्योंकि ये सिर्फ यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी को प्रोवाइड करते हैं सर्विस। नेक्स्ट है modern technology made is possible electronic transmission of required document, बिल्कुल ये हम लोग को समझ में आता है कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी ये बहुत हद तक ये पॉसिबिलिटी उसके थ्रू हो चुकी है कि हम कोई भी जो डॉक्यूमेंट है उसको इलेक्ट्रॉनिक्स रूप में हम ट्रांसमिशन कर पाएँ। तो इसमें रीजन तो करेक्ट है लेकिन एसर्शन गलत है, यानी कि B is the correct answer. Next question number discuss करते हैं। Question number eight, arrange the following in the chronological order according to their year of establishment. यानी ये जो संस्था है इनके वर्ष, स्थापना वर्ष के अनुसार कालक्रम में रखना है। और इसके ऑप्शंस यहाँ पे मिसप्रिंटिंग है, मतलब यहाँ पे ऑप्शन होना चाहिए था कि जैसे ए में जैसे थ्री और आपका फोर टू, उसके बाद वन, बी ऑप्शन में आपका आता दो तीन एक या फोर, फिर सी ऑप्शन में आता आपका वन फोर थ्री और उसके बाद टू। मतलब ऐसे जब आप उसको स्थापना वर्ष के अकॉर्डिंग या जब भी वो काम हुआ उसके अकॉर्डिंग आप सजा रहे हैं तो पहले थ्री हुआ, फिर फोर हुआ, टू हुआ, वन हुआ, इस तरह से ऑप्शन होना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग हो गया, इस बात को आप समझ लीजिएगा। मैं ईयर यहाँ पे लिख देता हूँ, आप नोट कर लेना अगर करना होगा तो। देखिए लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस जो है बहुत सारे बुक में अलग अलग दिए होते हैं, आपको उसका प्रेफरेंस नहीं लेना है। बस मेरा मानिए कि इसकी 24 अप्रैल 1800 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई। ये लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस के ऑफिशियल वेबसाइट अबाउट अस में लिखा हुआ है, ठीक है। वाशिंगटन डीसी में इसकी आ, मतलब हेड क्वार्टर है। मतलब कि लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस एक यूएसए का, अमेरिका का नेशनल लाइब्रेरी है। जैसे हम लोग का national library of India Calcutta है, उसी तरह national library of USA Washington DC में है, जिसका नाम है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस। इसकी स्थापना अठारहवीं सौ ईस्वी में हुई, अठारह सौ ईस्वी में हुई, एग्जैक्ट चौबीस अप्रैल अठारह सौ। NISCAIR आपको पता है तीस दिसंबर 2002 में आया। Delivery of book act India की बात करें तो ये आया उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को, और नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया की बात करें तो उन्नीस सौ अड़तालीस। तो सबसे फर्स्ट में आया वन नंबर ऑप्शन, फिर आया उन्नीस सौ अड़तालीस में फोर नंबर, फिर आया थ्री उन्नीस सौ चौवन और फिर आया टू दो हज़ार दो, यानी सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा अकॉर्डिंग टू अगर ऑप्शन यहाँ गिवन होते तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, which of the following is the collaborate network of the reference library, यानी कि रेफरेंस लाइब्रेरियंस, इस बात का ध्यान रखेंगे। और यहाँ से पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा संदर्भ पुस्तकालयाध्यक्षों का सहयोगी नेटवर्क है। तो देखिए देश में तो लाइब्रेरी हो, लाइब्रेरियन होते हैं सभी लाइब्रेरी में, लेकिन एक रेफरेंस लाइब्रेरियन होते हैं यूनिवर्सिटी में जो रेफरेंस सर्विस प्रोवाइड करते हैं। बेसिकली ये रिसर्च जो रिसर्चर होते हैं, जो स्टूडेंट या टीचर कोई रिसर्च करना चाहता है, उनके लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं रेफरेंस लाइब्रेरियन। तो इनका एक नेटवर्क है और ये नेटवर्क जो है ना, ये पूरा इंटरनेशनल लेवल पे है और ये बहुत काम करता है कि कोई भी रिसर्च करे तो जो एक रिसर्चर दूसरे रिसर्चर को हेल्प कर सकता है। तो इनका जो कोलेबरेटिव नेटवर्क है, जो एक सहयोगी नेटवर्क है, उसका नाम है क्वेश्चंस पॉइंट। ध्यान रखिएगा, questions point is the correct answer. Next है question number ten. Question number ten है INFLIBNET इज, मतलब आपसे पूछ दिया है INFLIBNET का फुल फॉर्म, यानी तो पता है इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी नेटवर्क इसका फुल फॉर्म होता है। और ये ऑप्शन से देखिए, ये ऑप्शन में फुल फॉर्म ही नहीं दिया गया है, यानी इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी नेटवर्क नहीं कह के इसको अलग लैंग्वेज में लिखा गया है। देखिए network of the library and information, network of educational institution, global network of network and network of institution, इसमें से कौन सा करेक्ट होगा ये पूछा गया। तो हम लोगों ने INFLIBNET के बारे में पहले भी डिस्कस कर लिया है, तो ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगा, मैं सीधे आंसर बताता हूँ। Network of library and information, यानी कि इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क इसको बोलते भी हैं। तो information and information and library network इसका फुल फॉर्म ही होता है। तो यही तो बोल रहा है network of library and information, यानी लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन नेटवर्क यहाँ आ जाता है, या नेटवर्क ऑफ, तो बात एक ही हुआ, समझने की बात है, लैंग्वेज का थोड़ा सा चेंजेस किए हैं। देखिए ग्लोबल नेटवर्क ऑफ नेटवर्क जो होता है इसको इंटरनेट कहा जाता है, इंटरनेट। तो ध्यान रखिएगा इंटरनेट को हम लोग network of network as a global level पे होता है, इसलिए हम लोग इसको नेटवर्क ऑफ नेटवर्क बोलते हैं। नेटवर्क ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन नहीं करेक्ट आंसर होगा, नेटवर्क ऑफ इंस्टीट्यूशन कहने का कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं, question number eleven, Annals of Library Science and Documentation is published by Annals of Library and Information Science या Library Science and Documentation is published by NISCAIR. दोनों का NISCAIR ही होगा। अगर Annals of Library and Information Science भी होता तो NISCAIR ही होता। इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट की बात की जाए तो भी NISCAIR होगा, और Annals of Library Science and Documentation का पब्लिकेशन की बात की जाए तो भी NISCAIR होगा। साइंस रिपोर्टर इनका मैगजीन आता है, एक विज्ञान प्रगति आता है, साइंस की दुनिया आता है, हिंदी में होती है। जैसे साइंस जो ये एक साइंस रिपोर्टर जो है, मतलब विज्ञान प्रगति जो है, विज्ञान प्रगति, विज्ञान प्रगति, प्रगति एक है साइंस की दुनिया, साइंस की दुनिया ये हिंदी में है, साइंस की दुनिया। और फिर बहुत सारे मतलब कि जैसे Indian Journals of Chemistry, Indian Journal of Chemistry Technology, Applied Innovation Research, बहुत इनका मैगजीन्स आता है। तो जो इम्पोर्टेंट है आपके पॉइंट ऑफ व्यू, जो एग्जाम से रिलेटेड है, उसको ध्यान रखिएगा। एक विज्ञान प्रगति, दूसरा साइंस की दुनिया, एक है annals of library and information science, एक है एनल्स ऑफ लाइब्रेरियन डॉक्यूमेंटेशन और इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट, ये सभी पब्लिश करता है NISCAIR. नेक्स्ट क्वेश्चन है Shodh Ganga is a repository of. देखिए शोध गंगा जो प्रोजेक्ट है वो INFLIBNET का प्रोजेक्ट है, INFLIBNET का। इसमें क्या होता है, शोध गंगा के अंदर ई थेसिस का पूरा रिपोजिटरी है, मतलब कि ई थेसिस को वहाँ पे रखा जाता है, संरक्षित रखा जाता है। जो ई सिनोप्सिस जो यहाँ लिखा हुआ है, ई सिनोप्सिस यानी रिसर्च इन प्रोग्रेस हम लोग बोलते हैं या सिनोप्सिस बोलते हैं, ई सिनोस सिनोप्सिस, ठीक है। थोड़ा सा नाइट में मैं वीडियो बना रहा हूँ तो थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे इस बात का। तो ई सिनोप्सिस जो है और या आप कहें तो रिसर्च इन प्रोग्रेस, तो उसके लिए शोध गंगा नहीं शोध गंगोत्री है रिपोजिटरी, वो भी INFLIBNET का ही प्रोग्राम है। तो इसके लिए शोध गंगोत्री है, शोध गंगोत्री। तो ई सिनोप्सिस के लिए या रिसर्च इन प्रोग्रेस कहने का दोनों मतलब सेम है, उसके लिए आपका शोध गंगोत्री हो जाएगा और ई थेसिस के लिए शोध गंगा हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, ये क्वेश्चंस पता नहीं तीन चार बार रिपीट कर गए हैं, ठीक है, इसको छोड़ देते हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, और arrange of the following information network according to their year of launching. आपको ये जो ये नेटवर्क है इसको ईयर ऑफ लॉन्चिंग मतलब कब इसको लॉन्च किया गया उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे सजाना है। ये जो ऑप्शन गिवन है उसके अकॉर्डिंग बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। देखिए जो N I C N E T है, नेशनल इंफॉर्मेटिव सेंटर नेटवर्क, इसका 1976 में स्थापना हुआ था। एन के एन है जिसको हम लोग नेशनल नॉलेज नेटवर्क के नाम से जानते हैं, इसका गठन 2010 के आसपास हुआ था, दो हज़ार दस में हुआ था। और INFLIBNET उन्नीस सौ इक्यानवे है। और इरनेट जो है ये पुरानी संस्था है इरनेट, और इसका स्थापना 1986 में हुई थी। तो सबसे पहले आ गया 1976, फिर आ गया 1986, फिर 1991, 2010। तो दो सबसे लास्ट में ये यानी बी आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number DESIDOC was formerly known as. हम लोग DESIDOC को पहले किस नाम से जानते थे? अब पहले तो इस समय ये जानिए कि DESIDOC का फुल फॉर्म क्या है और किसका डॉक्यूमेंटेशन सेंटर है। DESIDOC का पहले नाम था साइंटिफिक इंफॉर्मेशन सेंटर, यानी ऑप्शन नंबर सी। अब DESIDOC को नए नाम से जाना जाता है जि, जिसको हम बोलते हैं defence scientific information and documentation centre, तो defence scientific and information document defence scientific information and documentation centre यानी DESIDOC, इसकी स्थापना 1970 में हुई थी और ये डीआरडीओ का डॉक्यूमेंट्री सेंटर है, यानी कि डीआरडीओ के साइंटिस्ट को, डीआरडीओ को वर्कर जो स्टाफ है उनको ये डॉक्यूमेंटेशन या रिसर्च पेपर जो देश में डिफेंस से रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट होते हैं उनका प्रोटेक्शन करना, उनको टाइम रहते साइंटिस्ट को प्रोवाइड करना, कोई भी साइंटिस्ट है उनको अभी कोई भी डॉक्यूमेंट चाहिए वो देना, यानी बुक मैगजीन्स जो भी होते हैं या रिसर्च पेपर जो, जैसे कि आपको मान लीजिए अग्नि फाइव का ही मान लीजिए आपका इसका स्ट्रक्चर है, इसको बनाने में कौन से पार्ट किसके बाद लगेगा, तो एक फ्लो चार्ट बनता है पहले, फिर वो फ्लो चार्ट के बाद उसका डिजाइनिंग होता है, फिर डिजाइनिंग के बाद उसका डेवलपमेंट वगैरह जो भी होता है तो उसका पूरा मतलब फार्मूला बनाने का मटेरियल सब कुछ एक लिखा होता है। जो नए साइंटिस्ट जाते हैं उनको ट्रेनिंग दिया जाता है कि ये चीज़ लगता है ताकि वो जल्दी सीख पाए या नए डेवलपमेंट कर पाए। तो वो सभी चीज़ें कहाँ पे सुरक्षित रहेगी, कहाँ पे रखा जाएगा, ये सब DESIDOC उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। जैसे NISCAIR हमने पढ़ा था, जिसको हम लोग नीस सी पी आर बोलते हैं, नीस सी पी आर। तो देश के अंदर जितने भी साइंस के क्षेत्र में, नेचुरल साइंस के फील्ड में रिसर्च होता है, उनका डॉक्यूमेंटेशन सेंटर है नीस सी पी आर, जिसको हम लोग पहले NISCAIR बोलते थे, यानी NISCAIR. और आर्ट्स के फील्ड में, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटी कल्चर के फील्ड में अगर कोई चीज़ डेवलपमेंट हो रही है तो उसका कौन सा डॉक्यूमेंटेशन सेंटर है, उसका है नेस डॉक। ठीक, तो नेस डॉक जो है वो जे एन यू के कैंपस में है। INSDOC जो है आई I T Delhi के कैंपस में, यानी NISCAIR के, के पास है, मतलब नीस सी पी आर वहीं हो गया, NISCAIR या नीस सी पी आर। और DESIDOC डीआरडीओ के कैंपस में है, दिल्ली में। ये तीनों संस्था दिल्ली में है, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये साइंस के लिए हो गया, ये आर्ट्स के लिए हो गया, ये रिसर्च यानी डिफेंस रिसर्च के लिए हो गया। तो तीन संस्थाएं हैं, तीनों को मैंने बता दिया। हालांकि आपको सारे चीज़ें कंसेप्ट वाइज सारे चीज़ मैं बिल्डअप करने की कोशिश कर रहा हूँ, आपको बहुत हेल्पफुल होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये देखिएगा, ये चीज़ें सभी नॉलेज आपको नहीं मिलने वाले हैं, किसी बुक को उठाइएगा आधा अधूरा चीज़ें मिलेगी, पूरा नहीं मिलेगी। इसलिए मैं बोलता हूँ कि थोड़ा कम लेकिन बहुत बढ़िया होना चाहिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following not a service provide by NISCAIR, यानी कौन सा इसमें सर्विस जो है NISCAIR नहीं प्रोवाइड करता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, साइंस साइटेशन इंडेक्स नहीं प्रोवाइड करता है, climate change information wealth of the India and national science library. हाँ, एक बात ध्यान रखिएगा, जो नेशनल साइंस लाइब्रेरी है वो भी NISCAIR के पास, मतलब वहीं पे है, जिस इसी को, इसी के लाइब्रेरी को, NISCAIR के लाइब्रेरी को हम लोग नेशनल साइंस लाइब्रेरी बोलते हैं। National medic national medical library जो है एम्स में है, national digital library IIT Kharagpur में है, और नेशनल फिजिकल हैंडीकैप्ड या दिव्यांग है जो कि देहरादून उत्तराखंड में है। नेशनल लाइब्रेरी आपको पता ही है कलकत्ता में है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं, question number 17, research in progress database developed by INFLIBNET is known as. तो मैंने अभी थोड़ा देर पहले आपको बताया था कि शोध गंगोत्री जो होता है वो रिसर्च इन प्रोग्रेस या ई सिनॉप्सिस के लिए होता है। शोध गंगा आपको ई थेसिस के लिए होता है। और ये नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी की बात कर रहा है जो मैंने अभी बताया आईआईटी खड़गपुर ने डेवलप किया है नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी को। विद्यानिधि के बारे में हम लोग बात करेंगे आगे। अब सभी क्वेश्चंस में एक एक क्वेश्चंस को ज़्यादा टाइम देने पे मतलब मैं अभी आपको बता ही देता हूँ कि विद्यानिधि की एक तरह का इंडियन डिजिटल लाइब्रेरी है इलेक्ट्रॉनिक्स थेसिस का विद्यानिधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 18, arrange the following according to their relation, यानी कि INFLIBNET को आपको मैचिंग करना है। DELNET क्या है, विनिसिस क्या है, ई प्रिंट क्या है। देखिए बेसिकली जो विनिसिस है ना, ये जो यूनेस्को ने फर्स्ट आपको लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर बनाया था, ऑटोमेशन लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर, उसका ये विंडो वर्जन को कहते हैं विनिसिस। तो आपको समझ में आ गया होगा ऑप्शन पढ़ने से, जैसे कि resource sharing, open source software, digital information, information and library network. तो थोड़ा सा ऑप्शन थोड़ा छांटना पड़ेगा, जैसे INFLIBNET का तो यहाँ फुल फॉर्म ही हो गया इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क। दूसरा हो गया DELNET. तो DELNET क्या है ना, रिसोर्स शेयरिंग करने का एक मतलब कि रिसोर्स शेयरिंग करता है पूरे जो भी इसके मेंबर होंगे। तो DELNET जो होगा डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क की तरह का रिसोर्स शेयरिंग प्लेटफॉर्म है। और, और विनसिस जो है ये एक तरह का ओपन सॉफ्टवेयर है, ओपन लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर है, यूनेस्को ने डेवलप किया था विंडो वर्जन के लिए। तो ये हो गया ओपन लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर यानी ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हो गया। E prints digital library software है, यानी डिजिटल इंफॉर्मेशन को ये मैनेज करता है। तो इस तरह मैचिंग कीजिए, देखिए कौन सा आंसर होगा वो करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए डी ऑप्शन सही हो रहा है, एक का फोर वन, फिर टू का वन, सही है, D the correct answer. Next question है, देखिए अठारह सौ ये सॉरी उन्नीस सौ पचासी में डेवलप किया था ये सॉफ्टवेयर, फर्स्ट सॉफ्टवेयर था, यूनेस्को ने डेवलप किया था, जिसका सॉफ्टवेयर का नाम था C D S slash I S I S. तो ये कंप्यूटराइज बेस्ड लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर था। बाद में डी आर डी ओ ने इसी बेस्ड पे संजय सॉफ्टवेयर डेवलप किया था आगे जाके, और फिर भारत में फिर आपको पता ही है सॉफ्टवेयर के बारे में, जब सॉफ्टवेयर आप पढ़ेंगे पूरा थ्योरेटिकल मैंने पढ़ाया हुआ है, तो वहाँ पे आप देखेंगे कि बाद में कितने सारे सॉफ्टवेयर डेवलप हो गए, जैसे ई ग्रंथालय हो गया, सॉल हो गया, ई ग्रंथालय हो गया। तो ई ग्रंथालय स्कूल के लिए है ज़्यादातर, और सॉल जो है सॉफ्टवेयर लाइब्रेरी के लिए है, और भी प्राइवेट जैसे कोहा हो गया जो ओपन सॉफ्टवेयर आया, उसके बाद भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, तो आप पढ़ सकते हैं एक एक करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 19, who has got the credit of being the first library network in India. मतलब कौन ऐसा अ, संस्था है इसमें जिसको ये श्रेय जाता है कि ये फर्स्ट, फर्स्ट लाइब्रेरी नेटवर्क है इंडिया।
ये देखिए क्वेश्चंस बहुत स्मार्टली पूछा गया था KVS 2013 में, और इसका बोर्ड ने जो आंसर दिया था वो डी दिया था, इनमें से कोई नहीं। क्योंकि आपको पता है क्वेश्चन पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा संस्था है जो फर्स्ट लाइब्रेरी नेटवर्क होने का गौरव प्राप्त है, यानी कि इसको ये क्रेडिट मिला हुआ है। और अगर कोई नहीं का ऑप्शन है और इसके अलावा कोई ऐसा नेटवर्क है जो सबसे फर्स्ट में बनाया गया था, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। जैसे देखिए कलकत्ता लाइब्रेरी नेटवर्क जो है ये उन्नीस सौ छियासी में बना था, जो कि ये बहुत बाद में आया। फिर उसके बाद में INFLIBNET आया। INFLIBNET तो उन्नीस सौ इक्यानवे में गांधीनगर में बना भारत सरकार के द्वारा। फिर DELNET 1988 में बना। लेकिन इससे पहले भी एक नेटवर्क का स्थापना हुआ था जिसको बोला गया था नीस नेशनल इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेटिक्स इंफॉर्मेटिक्स, ध्यान रखिएगा, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर नेटवर्क। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतहत्तर में हो गई थी, तो इसीलिए ये ज़्यादा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हालांकि छिहत्तर में ही हो गई थी। तो ये जो संस्था है नीस नेट, ये हो जाता फर्स्ट ऑप्शन, लेकिन वो तो है ही नहीं ऑप्शन में, इसीलिए इसका कोई नहीं आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नैकलिन is a sponsored by. तो ये जो स्पॉन्सर्ड बाई मतलब किसके द्वारा ये स्टार्ट किया गया, प्रायोजित किया गया, ये डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क द्वारा किया गया। और नैकलिन का अगर आपको फुल फॉर्म लिखना है तो लिख सकते हैं कि national convention on library and information networking, हालांकि पूछने का कम उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है calibre convention on automation of library in education and research institution is organise by whom, यानी कि कैलिबर शिक्षा और अनुसंधान संस्थाओं में पुस्तकालय के स्वचालन पर कन्वेंशन किसके द्वारा आयोजित किया जाता है? तो ये ऑर्गेनाइज किया जाता है INFLIBNET के द्वारा। और देखिए करंट में आप लोग बार बार पूछते हैं कि करंट जो डेवलपमेंट हुए हैं उसको बताते थे, तो अभी 2022 चल 23 चल रहा है, लेकिन 2022 में जो ये प्रोग्राम 17 से 19 कैलिबर का जो आयोजन है कि लाइब्रेरी में ऑटोमेशन और रिसर्च इंस्टीट्यूशन के बीच कैसे डेवलपमेंट हो लाइब्रेरी का ये सब, तो ये 17 से 19 नवंबर 2022 में ऑर्गेनाइज किया गया था। ये B H U UP, B H U N Banaras Hindu university UP में इसका आयोजन किया गया है 2022 का। तो ये करंट का क्वेश्चन हुआ कैलिबर ऑर्गेनाइज इन, ये थर्टीन थर्टीन इंटरनेशनल कन्वेंशन था, इंटरनेशनल इसको आप लिख सकते हैं। तो देखिएगा अगर नंबर पूछ दिया तो थर्टीन कहाँ पर ऑर्गेनाइज मतलब हुआ था इस बार कैलिबर का आयोजन, तो B H U UP Banaras Hindu university. अगर डेट पूछ दिया तो सत्रह उन्नीस दो सत्रह से उन्नीस नवंबर 2022 और कौन सी संस्था इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो INFLIBNET इसको ऑर्गेनाइज करता है। तो ये सभी बातें ध्यान रखेंगे आप। अगर आ, मैं एक इम्पोर्टेंट चीज़ें आती है आजकल क्वेश्चन में पूछ दिए जाते हैं, थीम पूछ दिए जाते हैं, तो थीम है आप नोट जरूर कर लीजिए इस। तो इसका थीम है envisioning envisioning digital transformation library for next gen academic landscape. ध्यान रखिएगा, थोड़ा बड़ा सा थीम है, आप नोट डाउन कर लीजिएगा। Envisioning digital transformation library for next gen academic, gen है G E N, gen academic landscape, L A N D S C A P E. और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, आपको मैचिंग करना है। मैचिंग INFLIBNET क्या है, INSDOC A I C T C A I C T E क्या है, DELNET क्या है, ई ज्ञान कोश क्या है। तो देखिए सबसे पहला देखिए INFLIBNET जो हो गया एक तरह का ये इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी और नेटवर्क हो गया। तो जब एक तरह का ये नेटवर्क है तो डिजिटल लाइब्रेरी तो है नहीं, रिसोर्स एग्रीगेटर है नहीं, ई कंसोर्टिया नहीं है, तो एक ऑर्गेनाइजेशन के रूप में काम कर रहा है कि देश के बाकी लाइब्रेरी को आपस में कनेक्ट कर रहा है, तो चला जाएगा ए का फोर। और नेक्स्ट आता है INSDOC, तो एक तरह का ई कंसोर्टियम है, मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स रूप में डॉक्यूमेंट होता है। और नेक्स्ट है DELNET. डेल DELNET जो है एक तरह का डिजिटल लाइब्रेरी इसको कह सकते हैं, मतलब कि आप बोल सकते हैं इसको कि एक तरह से रिसोर्स, डिजिटल लाइब्रेरी नहीं कहेंगे, डिजिटल लाइब्रेरी तो ई ज्ञान कोश हो जाएगा। ई ज्ञान कोश पे आप जाइए, बहुत सारे आ, मतलब बुक जितने भी बिली सैमली सब चीज़ों का बुक मिलता है, तो वो एक तरह का लाइब्रेरी की जैसा काम कर रहा है। लेकिन जो DELNET है वो रिसोर्स एग्रीगेटर है, मतलब कि अपना रिसोर्स दूसरे लाइब्रेरी के साथ एग्रीगेट कर रहा है, मतलब कि साझा कर रहा है। तो यहाँ पे DELNET के लिए रिसोर्स एग्रीगेटर के रूप में करेक्ट आंसर होगा। तो आप मैचिंग देख लीजिए, सी इसका करेक्ट आंसर हो, सॉरी वन का फोर, टू का थ्री, सी का यानी DELNET का रिसोर्स एग्रीगेटर तो टू, तो बी बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप इसको ध्यान रखेंगे। तो ये था आपके twenty five questions, twenty two questions ही हुए, और मैं इसका आंसर जो है ऐप के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा, यानी कि जो पीडीएफ है प्रोवाइड कर दूंगा, वीडियो भी ऐप के अंदर आएगा। ये यूट्यूब वर्जन के लिए है ये लेक्चर, इसका second part, third part, fourth part, इसमें लगभग ना तीन सौ क्वेश्चंस मैं डिस्कस करूंगा इस टॉपिक पे पार्टिकुलर, और आपका सारा कंसेप्ट क्लियर कर दूंगा। जितने भी लाइब्रेरी नेटवर्किंग और ऐसे क्वेश्चंस आते हैं आपका एक अच्छा प्रिपरेशन हो जाएगा। आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जाइएगा तो आपसे इस टॉपिक से पार्टिकुलर क्वेश्चन नहीं छूटेगा। देख लीजिए इसमें जैसे जो भी करंट जैसे कुछ चीज़ें नहीं आती है तो मैं उसको भी डिस्कस कर देता हूँ वहीं पे, ताकि आपको फिर करंट अलग से तैयार ना करना पड़े। आप इसको कॉपी पेन लेके नोट भी कर सकते हैं, या आप चाहें तो Library Academy App पर जाइए, कोर्सेज ज्वाइन कीजिए, theoretical, MCQ, test series, everything वहाँ अवेलेबल है।
आपको सबसे नॉमिनल फ़ी में पूरे कंट्री में Library Science के फील्ड में सबसे नॉमिनल फ़ी में मैं आपको कोर्सेज प्रोवाइड कर रहा हूँ बहुत कम पैसों में, और आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा लेवल पर मैं करा दूंगा। थ्योरेटिकल भी है, एमसीक्यूज भी है, Test Series भी है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक पे नया सीरीज के साथ।